हेलो, नमस्ते जी सभी को। कैसे हैं सब? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। और आज मैंने लिए हैं ये चार गुलाब के पेड़ अलग अलग कलर के हैं, बड़े प्यारे से हैं, इंग्लिश गुलाब हैं। तो इन्हीं को मैं लगाऊंगी। तो इसके लिए मैं क्या करूँगी, जो छोटे गमलों में छोटे छोटे पौधे लगे हुए हैं ना, मतलब बड़े गमलों में छोटे पौधे जिनको कम जगह चाहिए, उनको तो मैं बड़े गमलों से निकाल के छोटों में ट्रांसफ़र कर दूँगी और बड़ों में लगा दूँगी मैं गुलाब। कुछ पौधे ऐसे हैं जो ख़राब हो गए हैं, उनकी मट्टी भरी हुई है इनमें, तो उसे निकाल के बड़ों में शिफ्ट करूँगी, क्योंकि गमले बहुत सारे हो गए हैं। तो गमले तो मैं बहुत नहीं खरीदूँगी, क्योंकि छत पे वज़न भी बहुत हो गया है। मैंने नीचे से ऊपर वाली छत पे भी ट्रांसफ़र कर दिए हैं दस बारह गमले, और बीच वाली पे भी बहुत सारे हैं, दोनों बालकनी में हैं। तो अभी मैं थोड़ा सा मतलब ऐसा एडजस्ट करूँगी, जो छोटा पौधा है वो छोटे गमले में लगा दूँगी, और जो जैसे गुलाब वाले थोड़े बड़े पॉट चाहिए इनको, तो वो मैं इन वाले गमलों में लगा दूँगी। चार मैंने गुलाब लिए हैं और चार ही लिए हैं गेंदा, जो मोटे वाला गेंदे का फूल आता है ना, इस केवल सीजनेबल ही होता है, ये सर्दी में ही खिलता है मोटा, तो वही वाले चार गेंदे के फूल लिए हैं, मतलब पौधे लिए हैं, और चार लिए हैं गुलाब के। गुलाब येलो है, रेड है और डार्क पिंक है और लाइट पिंक है। बड़े प्यारे से हैं ये, देख के मन ऐसा करा कि ले लूँ। तो अभी मैं पहले गमले खाली करती हूँ इनके लिए, तब मैं इन्हें शिफ्ट करूँगी। और अभी मुझे काफ़ी दिन हो गए हैं मैंने ब्लॉग नहीं बनाए हैं। ये वीडियो भी मेरे पास पहले से थी, तो मैं इसी को अब एडिट करके मैं चलो आपसे थोड़ी सी बातें भी हो जाएंगी। काफ़ी दिन हो गए हैं ब्लॉग नहीं बनाए, क्योंकि दिवाली के बाद बस भैया दूज वाला ब्लॉग बना था, और उसके बाद एक मैंने जो वो मैंने गुल्लक डेकोरेट किया था वो वाला डाला है, क्योंकि बीच में मैं थोड़ी सी बिजी थी, बिजी भी कह सकते हैं, और थोड़ी सी मतलब डिस्टर्ब भी थी, दोनों ही चीज़ें हैं। और ये पौधे लगाए हुए मेरे को लगभग बीस दिन हो गए हैं, बीस दिन, क्योंकि ये मैंने दिवाली से पहले लगा दिए थे, लेकिन मैं बीच में इतनी ज़्यादा, मैंने अभी बताया आपको, बिजी थी, तो इसलिए मैं अपलोड नहीं कर पाई ये वाली वीडियो। तो अभी मेरे याद आया कि चलो इस वाली वीडियो को अपलोड करते हैं, इस बहाने आपसे थोड़ी सी बात भी हो जाएंगी। और परेशानी का कारण ये था कि अभय की तबीयत थोड़ी सी ख़राब हो गई थी, मतलब ख़राब भी नहीं कह सकते, बस ऐसा है कि उसको पित्त हुआ था, तो उसके बाद उसको थोड़ा सा ठंडे पानी से नहा लिया गंगा जी में, तो थोड़ा सा दिक्कत हो गई थी, तो इसकी वजह से तो थोड़ी सी डिस्टर्ब ज़्यादा थी। तो बस फिर मन नहीं किया बिल्कुल भी कुछ भी करने का, ऐसा लगा कि नहीं कुछ नहीं करना, बस अभय पे ध्यान देना है। लेकिन अभी वो पूरी तरह ठीक है, हमने उसके सारे चेकअप वगैरह कराए हैं, अभय बिल्कुल ठीक है।
चिंता की कोई बात नहीं है। तो मैंने सोचा कोई बात नहीं है, वैसे तो भगवान थोड़ा थोड़ा सा तो चुनौती देता ही है, उसे भी पता है कि चुनौती कौन बर्दाश्त कर सकता है कौन नहीं, भगवान उसी को देता है। और भगवान बस इस तरह की परीक्षा लेता है हमारी। लेकिन आप जानते हैं कि एक माँ की परेशानी कितनी बढ़ जाती है अगर उसके बच्चों का कुछ हो जाता है, क्योंकि जीवन इन्हीं के इर्द गिर्द रहता है बच्चों के ही, और हमारे जीवन में रखा ही क्या है बच्चों के अलावा, क्योंकि बच्चे ठीक ठाक हैं तो सब ठीक ठाक है, अन्यथा तो जीवन में कुछ नहीं है। लेकिन अब मेरा बेटा ठीक है तो इस भग, मैं भगवान का शुक्रिया अदा करती हूँ बहुत बहुत ज़्यादा। तो अभी मेरे ये दो पेड़ तो लग गए हैं और ये वाला भी मैंने क्रोटन का पेड़ इसमें से निकाल लिया है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ग्रो नहीं कर रहा है, तो अभी मैंने इसको भी छोटे वाले उसमें पोट में ट्रांसफ़र करके रख दिया है। चार तीन पौधे मैंने ट्रांसफ़र किए हैं छोटे पोट में, एक खाली गमला था तो उसमें, तो ये गुलाब मेरे चारों शिफ्ट हो गए हैं इसमें। और गेंदे के पेड़ तो मैं इनमें प्लास्टिक वाले गमलों में ही लगाऊंगी क्योंकि ये सीजनेबल हैं, जब सर्दियां चली जाएंगी तो ये ख़राब हो जाएंगे, तो उसके बाद मैं इन्हें फिर से खाली कर लूँगी, क्योंकि ये तो पूरे जैसे परमानेंट ग्रीन रहने वालों में से तो है नहीं, तो सीजनेबल फ्लावर हैं। तो अब मैं बस इन्हें ऐसे ही लगा दूँगी। और मिट्टी इनकी इतनी गीली थी, जो पोट थे सभी की और जो गुलाब आए थे इनकी मिट्टी भी बहुत गीली थी, तो गमले बाहर से सारे गंदे हो गए हैं। तो इन्हें भी क्लीन करना है मुझे अभी, तो इन्हें भी क्लीन करने के बाद फिर आपको दिखाऊंगी। और इसमें मैं एक बहुत अच्छा सा खाद लगाऊंगी, जो जैसे पौधे लगाते हैं, और ख़ासकर गुलाब के पौधे में आप उस खाद को लगा सकते हैं, तो फूल ना काफ़ी दिन तक टिके रहते हैं। जैसे आज फूल खिला है और अगर आप वो वाली खाद लगाते हैं तो फूल कम से कम छः से सात दिन पौधे पर रहता है, गिरती नहीं है उसकी पंखुड़ी। तो वो वाला खाद गुलाब के पेड़ में ज़रूर लगाना चाहिए, तो जिससे ये फूल काफ़ी दिन तक टिके रहते हैं। तो एक गेंदे का पेड़ तो मैंने छोटे वाले गमले में लगा दिया है और तीन मैं इनमें लगा दूँगी। इन वाले गमलों में काफ़ी छेद होते हैं ना नीचे, तो मैंने इसे ना कपड़ा फोल्ड करके इसमें रख दिया है, क्योंकि कोई कंकर रखते हैं तो पानी सारा नीचे निकल जाता है, और ये कपड़ा रखेंगे ना तो मट्टी नहीं निकलेगी, पानी तो बेशक निकल जाए तो मट्टी भी उसके साथ निकल जाती है, तो फिर सारे में गंदा हो जाता है। तो इसलिए मैंने छोटे-छोटे सा कपड़ा गोल गोल करके रख दिया है उन पर। तो इस तरह मैं इसमें ये रख दूँगी। और ये इतने ही बड़े रहते हैं, ज़्यादा बड़े नहीं होते हैं, इन पे इतना पे ही फूल खिल जाएंगे। अभी मैं आगे इनके आपको आ, मतलब कैसे रहे लगने के बाद, कितने दिन बाद इन पे फूल आ गए वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। कितने सुंदर फ्लावर खिले हैं इन पे, बड़े प्यारे से खिले हुए हैं, बहुत बड़े बड़े से फ्लावर। और लगाने के दस दिन बाद ही खिल गए थे। अभी तो खिले हुए भी उनको लगभग एक हफ़्ता हो गया है।
लेकिन मैंने अभी बताया कि मैंने कोई वीडियो नहीं बनाई थी, तो इस वजह से देखो मेरा काम सारा कंप्लीट हो गया। अभी मैं इनको बाहर से थोड़ा सा क्लीन कर देती हूँ, फिर मैं इसमें लगाऊंगी खाद। और अभी बहुत गीले हैं तो बहुत ज़्यादा पानी मैं इनमें नहीं दूंगी, लेकिन जो इनकी सफाई करते टाइम जो गिर जाएगा पानी, बस उतना ही पानी दूंगी। अब सर्दियों में गुलाब सुंदर होते हो जाते हैं, काफ़ी बड़े-बड़े खिलते हैं और काफ़ी दिन तक टिके रहते हैं, क्योंकि जब गर्मी होती है तो धूप के कारण वो ख़राब हो जाते हैं जल्दी। और ये gardening करती बार ना गंदगी तो थोड़ी ज़्यादा हो जाती है। देखो इस तरह आप एक मग्गा पानी ले लें और इसमें ये है एप्सम सोल्ट, एप्सम सोल्ट दुकान पर आपको मिल जाएगा। तो या तो आप ज़रा ज़रा सा इनकी जड़ में इस तरह डाल दें, थोड़ा सा पानी हो तभी डालना है, सूखा नहीं डालना है। जैसे किनारे किनारे सी डाल दें आप, थोड़ा थोड़ा पानी में घुल जाएगा। नहीं तो आप थोड़ा सा इस तरह लेके और इसे अच्छे से घोल लें। जैसे नमक घुल जाता है ये उसी तरह घुल जाता है पानी में, बिल्कुल ज़रा सी देर में ही पता भी नहीं लगता कहाँ गया। और ऐसे आप पौधों में दे सकते हैं इसको इस तरह। तो इससे ना एक तो ये जड़ अच्छे से पकड़ लेंगे और इन्हें खाद मिल जाए, क्योंकि रिपोर्ट किए हैं ना। देखो कलर देखो कितने प्यारे हैं इनके सारों के, गुलाब के। तो मेरा ये काम कंप्लीट हो गया है सारा। अच्छा तो बहुत गंदी हो गई है, सफाई होगी नेक्स्ट डे। अभी ये देखो तैयार हो गए हैं नज़दीक से, अब मैं दिखा रही हूँ आपको कलर इनके। और अभी ये वाले फूल तो ये जो कली बनी हुई है ये तो नहीं खिलेंगे, क्योंकि रिपोर्ट किए हैं तो ये तो ख़राब हो जाएंगी। जो अब दोबारा जब पकड़ लेंगे, देखो अब ये इनका है एक हफ्ते से भी ज़्यादा, दस बारह दिन बाद का है ये व्यू। फ्लावर देखो कितना सुंदर खिले हुए हैं गेंदे पे, चारों पे खिले हुए हैं, इतने ही सुंदर फ्लावर ये, इतने बड़े बड़े से हैं, बड़े प्यारे लगते हैं खिले हुए। और ये लगभग एक महीना चल जाते हैं। और देखो इन पे ये नई कली आ गई है, इस पे ये नई डंडी आई है निकल के नीचे से ही बड़ी, और इन सभी पे नई कली बन गई है। तो चारों पौधों ने जड़ पकड़ ली है बहुत अच्छे से। येलो पे भी नई कली बन के आई है, आप देख सकते हैं कितनी प्यारी सी कली है। और इस पे भी कली बन रही है, लेकिन इस पर भी बहुत छोटी हैं। तो चारों पौधे जो मैंने लगाए थे मेरे अच्छे से चल गए हैं, कोई भी नहीं मरा है बढ़िया से। और ये जब आंधी में ये पत्ती टूटी थी ना, तो मैंने इस छोटे से गमले में लगा दी थी ये, तो इसने ना तीन बेबी प्लांट निकाले हैं। देखो ये थोड़ा बड़ा है, ये इससे छोटा है और ये उससे छोटा है। तो तीन बेबी प्लांट इसने निकाले हैं। कितने मुझे बड़ी खुशी होती है जब मैं ऐसे देखती हूँ ना, इनके साइड में से ये छोटे-छोटे प्लांट निकलते हुए, मन को ना बहुत ज़्यादा तसल्ली होती है। और ये तुलसी माता है, तो एक दिन एक पत्ती टूट गई थी तो मैंने ये तुलसी माता के इसमें गमले में ही गाड़ दी थी, ये वहीं रखी थी। तो इस पत्ती के पीछे से भी देखो एक बेबी प्लांट निकल के आया है, ये देख सकते हैं आप कितना प्यारा लग रहा है।
और एक माँ समझ सकती है अपने बच्चों से प्यार। आप भी समझ सकते हैं मेरी व्यथा। और गार्डनिंग वाकई में ही मेरा बहुत पसंदीदा काम है। जब मैं बहुत ज़्यादा मतलब परेशान भी होती हूँ ना तो मैं गार्डनिंग गार्डनिंग में अपना टाइम देती हूँ तो उससे ना मुझे सुकून मिलता है। खुश रहिए, मस्त रहिए, राधे राधे।
आज मैंने बनाया है मक्का की रोटी और साग। आ जाइए, आप भी खा लीजिए। पायल खा रही है अभी और मैं अभी आपको दिखा रही हूँ। देखो कितनी सुंदर बन रही है करारी करारी मक्का की रोटियाँ साग के साथ। सर्दियों का स्पेशल खाना है ये, अधिकतर सभी घरों में बनता है। मैंने आज इस सीज़न में पहली बार बनाई है मक्का की रोटी। साग तो एक बार और बनाया था। और देखो कितनी फूली फूली बन रही है, कितनी प्यारी लग रही है और खाने में भी बड़ी क्रंची सी। पायल खा रही है, मैं उसको एक एक सेक के दे रही हूँ। आ जाइए आप भी खा लीजिए, मैंने थाली लगा दी है मक्का की रोटी पे घी लगा के और साग में थोड़ा सा घी डाल के। बताइए किस किस को अच्छा लगता है मक्का की रोटी के साथ साग। आ जाइए खा लीजिए। और अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और अगर channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो channel को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी को राधे राधे। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो, इसी कामना के साथ बाय बाय।